हेलो दोस्तों, आपका अपना यूट्यूब चैनल STUDY 96 पे स्वागत है। चलिए दोस्तों, तो अभी की बहुत बड़ी खूब खबरी वाली बात है कि REET 2021 का जो है वो फॉर्म जो है नोटिफिकेशन आउट हो गया है। इसके बारे में आपको पूरे डिटेल में आपको बात करूंगा। राजस्थान शिक्षक पात्रता परीक्षा की जो फॉर्म है वो आपको नोटिफिकेशन आउट हो गई है, उसके बारे में पूरे डिटेल में बात करूंगा कि क्या-क्या इसमें आपको प्रोसेस है, क्या सिलेबस है, सारी डिटेल में आपको बात करूँगा। कब तक आपको फॉर्म भरना है और परीक्षा कब होगी, किस स्तर पर होगी और सिलेबस क्या है, और जो है राजस्थान से बाहर, राजस्थान के जो बाहर हैं Other State वाले हैं वो फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, इस पे मैं सारी डिटेल पे आपको बात करूंगा। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि आगे से जो कोई भी नोटिफिकेशन आएगी राजस्थान शिक्षक पात्रता परीक्षा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसलिए दोस्तों बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अब वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें। चलिए दोस्तों, तो शुरू करते हैं वीडियो को। और सबसे पहले आप देख सकते हैं, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा REET 2021 का प्रस्तावित कार्यक्रम निम्नानुसार है। पहले मैं आप इसके बारे में पूरा डिटेल जानूंगा, उसके बाद मैं आपको इसका जो और जो मेन पॉइंट है वो मैं आपको बताऊंगा, और Other State वाले क्या करेंगे वो भी मैं आप इस पर चर्चा करूंगा। सबसे पहले मैं इसका डेट जान लेता हूं कि परीक्षा तिथि आप देख रहे होंगे कि 25 अप्रैल 2021 को आपका परीक्षा होगा। पहले ये देख लीजिए कि ऑनलाइन आवेदन आवे, आवेदन पत्र भरने की तिथि जो है ग्यारह जनवरी, ग्यारह जनवरी से लेके 8 फरवरी 2021 तक आपका फ-, आवेदन फॉर्म जो है ऑनलाइन फॉर्म भराएगा। आप लोग लास्ट समय का इंतजार ना करें, पहले फॉर्म भर लें, क्योंकि आपको लास्ट समय में दिक्कत हो सकती है। और यदि आपको चालान से पेमेंट करना है तो उसके लिए ग्यारह एक से चार दो दो हज़ार इक्कीस तक वेबसाइट से प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की तिथि आपको 14 अप्रैल 2021 से, परीक्षा जो है आपकी 25 अप्रैल 2021 रविवार को होगी। फिर से मैं बोल रहा हूँ, परीक्षा तिथि आपकी 25 अप्रैल 2021 रविवार को होगी। परीक्षा समय तो आपका दो स्तर का होगा, एक प्रथम होगा कक्षा 1 से 5, इसके भी मैं आगे बात करूंगा कि सिलेबस क्या है, दोनों का अलग है या सेम है। और कक्षा जो है 6 से 8 तक वो, वो एग्जाम होगी 10 बजे से 12:30 बजे तक, और कक्षा 1 से 5 तक जो एक हो, के जो होंगे उसके एग्जाम होंगे 2:30 बजे से 5 बजे तक। बहुत सारे मेरे बच्चे जितने भी हैं कमेंट कर रहे थे स्टूडेंट जो हैं कि Other State वाले क्या हैं, तो उस पर मैं चर्चा करूंगा। पहले आप लोग धैर्य बना के वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि पहले आप लोग डेट को समझ लें, स-, उसके बाद सिलेबस समझ लें, कैसे फॉर्म भरना है लास्ट टाइम, क्योंकि फॉर्म में बड़ी दिक्कत होगी। तो फिर मैं बता रहा हूँ कि आपका स्टार्टिंग डेट कब है, 11 जनवरी 2021 से आपका जो है फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा और 8 फरवरी 2021 तक आपका फॉर्म भराएगा। चलिए दोस्तों, तो आप देख सकते हैं कि इसमें क्या मांग रहा है, कि आपके लिए क्या है, मतलब कौन स्टूडेंट का क्वालिफिकेशन कितना है, सारे डिटेल में इस पर बात करूंगा। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इसमें आपको बताया गया कि पहले जो एग्जाम होती थी उसमें जो था तो 70% आपका जो है एग्जाम के मार्क्स से होता था और 30% जो है आपके जो क्वालिफिकेशन है उसके अनुसार होता था। लेकिन इस बार जो है आपको चेंज कर दिया गया है। आप लोग देख सकते हैं कि इस बार आपको चेंज कर दिया गया। पूर्ववत में था सत्रह, REET में प्राप्त अंकों का भार सत्रह और अकादमिक भार तीस। और अब जो है नया सिलेबस में वो आपको एग्जाम से मतलब एक सौ का यदि एग्जाम होगा तो उसका नब्बे प्रतिशत और जो है अकादमिक भार मतलब जो आपको क्वालिफिकेशन है उसके दस प्रतिशत। आप देख सकते हैं पूर्व REET परीक्षाओं में 2001 में बने पाठ्यक्रम से REET का आयोजन किया जा रहा था, जबकि पाठ्य पुस्तकों में कई बार परिवर्तन किया जा चुका है। हमने वर्तमान में चल रही पाठ्य पुस्तकों के आधार पर पाठ्यक्रम का निर्माण एनसीटीई की गाइडलाइन के आधार पर करवाया गया है, जिसमें राजस्थान के भूगोल, इतिहास, कला, संस्कृति और संबंधित टॉपिक को पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाया गया है। तो इस बार सबसे बड़ी यही है दिक्कत है Other State वालों के लिए कि इस बार जो है आपको राजस्थान राजस्थान के जो जीके हैं वो भी आपको पूछे जाएंगे। पहले ऐसी कोई योग्यता नहीं थी, पहले जो एग्जाम हुई थी उसमें राजस्थान से संबंधित कोई जीके नहीं पूछी जाती थी। इस बार जो है राजस्थान की जीके पूछी जाएगी। राजस्थान से जितने भी आपको जीके आएंगे वो भूगोल, इतिहास, कला में। तो बीएड योग्यताधारी को एल वन में शामिल नहीं किया गया। डीएलएड एवं बीएलएड योग्यताधारी को हितों को ध्यान में रखकर बीएड योग्यताधारी को इसमें शामिल नहीं किया गया है, क्योंकि बीएड योग्यताधारी के पास L L two, grade two, grade one आदि कई विकल्प मौजूद हैं। कोविड नाइन्टीन महामारी की विषम परिस्थितियों में मतलब परीक्षा शुल्क जो है वो बताया जा रहा है यहाँ पे कि आपको वृद्धि नहीं की गई। प्रथम स्तर तथा द्वितीय स्तर केवल एक परीक्षा हेतु साढ़े पाँच सौ रुपये और दोनों परीक्षा के लिए आपको साढ़े सात सौ रुपये दी जाएगी। आपकी परीक्षा तिथि मैं बता दिया कि पच्चीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस है। मैं वो भी बात करूँगा, आप लोग धैर्य बना के रखें कि देखिए क्या है, अभ्यर्थियों को ध्यान में रखते हुए निम्न संशोधन किए गए। क्या क्या संशोधन किया गया इस पर मैं आपको पहले बात करूंगा। पहले छत्तीस प्रतिशत निर्धारित था, अब जो है अनुसूचित जाति के लिए छत्तीस अंक निर्धारित है। दो हज़ार इक्कीस में रियायतें इस प्रकार दी जाएगी। आप देख सकते हैं साठ प्रतिशत सामान्य या अनुरक्षित अनुसूचित जाति साठ और टीएसपी में जो आएंगे वो छत्तीस। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर जो मेन पॉइंट है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए REET लेवल दो हज़ार लेवल दो में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक पात्रता की अधिसूचना तेरह नवंबर दो हज़ार दो द्वारा जारी कम से कम पचास प्रतिशत अंकों सहित स्नातक या स्नातकोत्तर तथा बीएड स्नातकोत्तर योग्यताधारी अभ्यर्थियों को शामिल करने का मौका दिया गया। अतः जिन अभ्यर्थियों के पास स्नातक परीक्षा में पचास प्रतिशत से न्यून प्राप्तांक हैं परंतु स्नातकोत्तर में पचास प्रतिशत अथवा अधिक प्राप्तांक हैं, वे REET 2021 में आवेदन हेतु पात्र होंगे। आप लोग समझ सकते हैं पूरे। आप यदि आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप अपनी जान सकते हैं। अब बात हुई कि आपका एग्जाम का सिलेबस देख लीजिए कि राजस्थान के इसके जीके होंगे और आगे जैसे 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 और आपको इसके बारे में नोटिस आएगी, सूचना आएगी, पूर्ण सूचना आपको अगले वीडियो में आगे मैं इसके लिए और वीडियो लेते आऊँगा। इसलिए आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। अब मैं बात करने वाला हूँ कि Other State वाले फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं। तो Other State वाले फॉर्म ज़रूर भर सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि इस बार जो आपको राजस्थान का सिलेबस पढ़ना होगा। पहले राजस्थान का सिलेबस नहीं पढ़ना पड़ता था, लेकिन इस बार आपको राजस्थान का सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। और पूरी डिटेल, कितनी सीट है, क्या है, एग्जाम में और क्या आएंगे, तो आपको मैं इसका पूरा डिटेल जो आज पहले नोटिफिकेशन निकल गई, जिस दिन फॉर्म आएगी उस दिन आपको फुल डिटेल आपको समझा बताया जाएगा। चलिए दोस्तों, तो यही था कि आप लोग समझ गए जो बहुत दिन से इंतज़ार हो रही थी कि REET की वैकेंसी कब आएगी, तो REET की वैकेंसी आ गई। आप लोगों के लिए खुशखबरी है। तो आप लोग जो है आप अपने अनुसार देख सकते हैं, जब फॉर्म भरे तो स्टार्ट में ही आप लोग फॉर्म भर लें। चलिए दोस्तों, तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।